Brought to you by itel Series.
क्या Swami Prashad Maurya और Pallavi Patel Samajwadi Party के लिए भस्मासुर साबित होंगे, या फिर Samajwadi Party के भीतर इन दोनों के दिन पूरे हो चुके हैं? क्या इन दोनों का बोरिया बिस्तर बंधने जा रहा है? तो आखिर इन दोनों के सामने विकल्प क्या है? Swami Prashad Maurya करेंगे क्या? हम आपको ये बताएंगे, लेकिन उसके पहले ये भी बताएंगे कि आज ताजा बयानों में Swami Prashad Maurya ने किसे टारगेट किया है और Pallavi Patel ने क्या कहा है। इसके अलावा आठवें उम्मीदवार के मैदान में उतरने से बीजेपी की तरफ से, यानी कि दस सीट के जगह अब ग्यारह प्रत्याशियों के मैदान में आने से कैसी खलबली मची है। Samajwadi Party को हराने के लिए बीजेपी की कौन सी प्लानिंग है और क्या सचमुच बीजेपी अपना आठवां उम्मीदवार जीता ले जा सकती है, यह भी समझेंगे। और आखिर में सोनिया गांधी का वो भावुक पत्र जो उन्होंने रायबरेली के लोगों के नाम लिखा है, जब उन्होंने रायबरेली की सीट छोड़कर राज्यसभा का रुख किया है। ये तमाम खबरें Aaj Ka UP में। नमस्कार, मैं हूं कुमार अभिषेक, आप देख रहे हैं UP Tak. हम हाजिर हैं अपना न्यूज शो Aaj Ka UP लेकर। तो स्वामी प्रसाद के जो नए नए बयान, नए नए बोल सामने आ रहे हैं, ये साफ दिखा रहा है कि अब Samajwadi Party में उनके दिन अब गिनती के रह गए हैं। पहले तो उन्होंने एक लंबी चौड़ी चिट्ठी सोशल मीडिया पर पोस्ट की और Akhilesh Yadav से लेकर पार्टी, पार्टी की नीतियों, पार्टी के सीनियर नेताओं सबको लपेट लिया और उन्होंने ढेरों सवाल खड़े कर दिए। उस चिट्ठी के बाद से ही ये लगभग साफ हो चुका था कि Swami Prashad Maurya का मन Samajwadi Party के भीतर नहीं लग रहा है। लेकिन Akhilesh Yadav की तरफ से आ, उनकी चिट्ठी के बाद भी बयान ये आया कि इस बारे में पार्टी के भीतर बातचीत हो रही है, उनसे बातचीत की जा रही है। बातचीत क्या होती है, आज Swami Prashad Maurya ने एक और बम फोड़ दिया और इस बार तो उन्होंने जो बयान दिया है वो उन्होंने इशारों में ही सही, लेकिन प्रोफेसर Ramgopal Yadav पर ऐसा बयान दिया है जो शायद ही आ, मर्यादा की भाषा में आता हो। उन्होंने शेख चिल्ली शब्द का इस्तेमाल किया है और शेख चिल्ली शब्द का इस्तेमाल करते हुए उन्होंने कहा है कि बेहतर है कि ऐसे लोग अपनी जुबान बंद रखें, अगर वो पार्टी का भला नहीं कर सकते तो इस तरह की बयानबाजी न करें।
आखिर उन्होंने क्यों टारगेट किया है प्रोफेसर Ramgopal Yadav को? कहीं ये जोड़ी आपस में मिलकर काम तो नहीं कर रही? हम हम इस बात को समझेंगे कि Pallavi Patel और Swami Prashad Maurya मिलकर सपा को ध्वस्त करने में तो नहीं लगे हैं। लेकिन पहले बयान आप सुन लीजिए, उन्होंने बयान क्या दिया है।
और सामाजिक परिवर्तन की लड़ाई है क्या, जो इसका मतलब ही नहीं जानते हैं वो मेरी किसी भी बात को निजी बयान कह करके हवा में उछालने की कोशिश करते हैं। ऐसे शेख चिल्ली बघाड़ने वाले लोगों को मेरी हिदायत है कि कम से कम जिस पार्टी में है उस पार्टी के विरुद्ध महत्वपूर्ण पद पर बैठकर साजिश का हिस्सा नहीं बनना चाहिए। आपको पार्टी का जनाधार बढ़ाने के लिए काम करना चाहिए। अगर जनाधार नहीं बढ़ा सकते हैं तो चुप रहना चाहिए। अनाप शनाप बयानबाजी करके पार्टी की वो लोग जो लगातार पार्टी को आगे बढ़ाने में लगे हुए हैं उनको हतोत्साहित नहीं करना चाहिए, उनका हौसला तोड़ने के लिए ओछी बातें नहीं करनी चाहिए, ओछी हरकतों से बचना चाहिए। कुछ ऐसे लोग हैं जो पार्टी में एक वोट तो अपना नहीं जोड़ सकते हैं, लेकिन पार्टी उनको आजीवन सजा के रखती है, फिर भी वो कभी भी दलितों, आदिवासियों, पिछड़ों के सम्मान में पार्लियामेंट में बोलते नजर नहीं आते हैं। तो ऐसे लोग जो जिनको पार्टी सब कुछ दे रही है वो पार्टी को क्या दे रहे हैं, तो उनको अपने दामन में झांक के देखना चाहिए वो कहाँ है, पार्टी में उनका योगदान क्या है और किस हैसियत से वो मुझको ये कह सकते हैं कि मौर्य जी का निजी बयान है।
दरअसल सपा के भीतर चल रहे सियासत के इस खेल को समझें उसके पहले Pallavi Patel ने भी आज क्या बोला है इसको समझ लीजिए। उन्होंने एक बार फिर जया को अपने टारगेट पर लिया और कहा कि वो अभिनेत्री हो सकती हैं, लेकिन राज्यसभा में कोई नाटक नहीं खेला जा रहा। यही नहीं, आज उन्होंने ये बात भी कह दी कि हाँ, वो अपनी मां को राज्यसभा सदस्य भेजना बनाना चाहती हैं, इसमें बुराई क्या है। सुनिए क्या कहा है Pallavi Patel ने।
उत्कृष्ट अभिनेत्री हैं, विदुषी महिला हैं, लेकिन ये पार्टी के अंदर या यहाँ पर कोई नाटक नहीं चल रहा है, फिल्मी ड्रामा नहीं चल रहा है, ये लड़ाई जमीनी हकीकत की है। देखिए, हम सिर्फ इतना चाहते थे कि अगर पी डी ए हमारा नारा है तो उस लिस्ट में हमारी हर चीज में पी डी ए दिखे। और अगर मैं अपनी माता जी के लिए भी मांग रही थी तो क्या वो पी डी ए का हिस्सा नहीं है?
तो अब ये पूरी तरीके से साफ हो गया कि दोनों नेताओं को इस बात की चिंता नहीं है कि समाजवादी Samajwadi Party के भीतर उनका भविष्य क्या होगा।
या इसको यूं देखें कि उन्होंने एक तरीके से Samajwadi Party को अलविदा कह रखा है। पार्टी जो कार्रवाई करनी है करे, अब वो लोग रुकने वाले नहीं हैं, क्योंकि Swami Prashad Maurya की एक चिट्ठी के बाद अगर बात संभलनी होती तो संभल जाती, लेकिन अब उन्होंने एक तरीके से मन बना लिया है कि अब वो पार्टी के भीतर जब तक रहेंगे तब तक बखिया उधेड़ते रहेंगे। और मुझे लगता है Samajwadi Party बहुत वक्त तक शायद ही ये बातें बर्दाश्त करे, क्योंकि अब चुनाव का वक्त है और एक एक बयान Samajwadi Party के लिए भारी पड़ने वाला है। तो क्या इन दोनों की कोई ऐसी प्लानिंग है जिसके जरिए Samajwadi Party को डिमीन किया जा सके, Samajwadi Party को उनकी असली ताकत का अंदाजा लगाया जा सके कि बगैर Swami Prashad Maurya के और बगैर Pallavi Patel के Samajwadi Party का वो रुतबा नहीं हो सकता जो उसने आज हासिल किया है। एक बात तो साफ है कि Swami Prashad Maurya अब ज्यादा दिनों तक शायद ही इस पार्टी में रहें। Samajwadi Party के जो अंदरूनी सूत्र हैं वो बता रहे हैं कि जिस तरीके से Swami Prashad Maurya लगातार हमले कर रहे हैं, हर दिन कोई ना कोई ऐसा बयान दे रहे हैं जो कि पार्टी को चुभ रही है, ऐसे में वो ज्यादा वक्त तक पार्टी के भीतर नहीं रह पाएंगे। और उन्होंने ये बात भी कह दी है कि जल्द ही अगर उनके उठाए सवालों पर फैसले नहीं किए पार्टी ने तो फिर वो अपना फैसला लेने को स्वतंत्र हैं, लेकिन वो जब तक रहेंगे तब तक पार्टी का बंटाधार तो करते रहेंगे। दरअसल इस वक्त Samajwadi Party थोड़ी बैकफुट पर आ गई है और उसकी वजह यह है कि सपा ने जो राज्यसभा की लिस्ट जारी की है, इससे पार्टी का काडर भी खुश नहीं है। पार्टी के भीतर भी इसे लेकर बहुत रोष है। उनके सोशल मीडिया पर उनके ही लोग इस बात की आ, पर कमेंट करते दिख रहे हैं कि आखिर जया को पांच बार पांचवी बार राज्यसभा भेजने के पीछे की वजह क्या है। जब आप पी डी ए की बात करते हैं तो क्या पार्टी में इतने नेता, इतने कार्यकर्ता इतने दिनों से जो काम कर रहे हैं, क्या उनका हक नहीं है? और पार्टी के भीतर इस वक्त इस राज्यसभा की सूची के बाद से जो बवाल मचा है उसका फायदा Swami Prashad Maurya और Pallavi Patel दोनों उठा रही हैं। दरअसल वो तबका जो कि पी डी ए की बात करता है, यानी कि पिछड़ों, दल, दलितों, अल्पसंख्यकों की बात करता है, वो बेशक इन दोनों नेताओं के Samajwadi Party पर हमला करने से नाखुश तो है, लेकिन वो इस बात से खुश है कि सही मुद्दे को उठा दिया है। और ये बात Swami Prashad Maurya को भी समझ में आ रही है कि इस वक्त जब उन्होंने जो मुद्दा उठाया है और Pallavi Patel ने आ, खास करके रंजन और बच्चन की जो बात की है, ये पार्टी के जो काडर हैं उसको बड़ा सुकून दे रही है। लेकिन पार्टी से ज्यादा वक्त तक शायद ही ऐसी बातों को बर्दाश्त करे।
तो माना यह जा रहा है, पार्टी के अंदरूनी सूत्र यानी कि सपा के अंदरूनी सूत्र ये मानते हैं कि कि Swami Prashad Maurya अब ज्यादा वक्त तक पार्टी के भीतर नहीं रह पाएंगे। या तो उन्होंने कोई पार्टी तलाश कर ली है या वो बीजेपी के टच में है, प्रत्यक्ष ना हो परोक्ष टच में है, ऐसा सपा के अंदरूनी सूत्र कह रहे हैं। क्योंकि बेशक वो बीजेपी ना जा पाए, लेकिन Samajwadi Party को अगर वो डैमेज कर रहे हैं, काम तो बीजेपी का ही कर रहे हैं, क्योंकि उनकी बेटी बीजेपी में ही है और उसी से सांसद भी आ, बनने की ख्वाहिश रखती है, उसी से चुनाव भी लड़ेंगी। एक तबका यह है जो ये मानता है कि Swami Prashad Maurya ज्यादा वक्त तक नहीं रहेंगे और एक अपना ग्रुप, एक अपना अपनी पार्टी बनाए ना बनाए, एक अपना ग्रुप जरूर बनाएंगे और वो Samajwadi Party को चुनाव तक डैमेज करने की पूरी कोशिश करेंगे, ऐसा सपा के अंदरूनी सूत्रों का मानना है। तो क्या सपा उन्हें बर्दाश्त करती रहेगी या निकाल देगी? Swami Prashad Maurya जरूर चाहेंगे कि पार्टी उन्हें निकाल दे, क्योंकि तब उनकी एम एल सी की जो सदस्यता है वो बची रहेगी, और अगर पार्टी ने नहीं निकाला तो वो ऐसे बयान देते रहेंगे कि पार्टी के लिए फजीहत वाली बात होती रहेगी। ऐसे में बड़ा ही कैच ट्वेंटी टू सिचुएशन, जिसे कहते हैं सांप छुछुंदर वाली स्थिति, पार्टी की आने वाले वक्त में हो सकती है और ये बीजेपी को बड़ा सूट कर रहा होगा। दूसरी तरफ Pallavi Patel ने Akhilesh Yadav को तो आड़े हाथों ले लिया, लेकिन उन्होंने ऐलान कर दिया कि वो आ, वाराणसी में राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा में शामिल भी होंगी। तो क्या वो पार्टियां या वो नेता जो इस वक्त Akhilesh Yadav से नाराज हैं वो कांग्रेस पार्टी के साथ जुड़ेंगे? अब Samajwadi Party के भीतर भी ये बात होने लगी है कि जो लोग Akhilesh Yadav को टारगेट कर रहे हैं वो राहुल के हितैषी कैसे हो सकते हैं, जबकि पूरा इंडिया ब्लॉक अभी भी एक साथ लड़ने की बात कर रहा है। यानी बहुत कुछ अभी इस खेल में बाकी है और लगता ऐसा है कि आने वाले दिनों में ये दोनों नेता और खेल करेंगे। लेकिन और खेल होने वाला है। बीजेपी ने आठवां कैंडिडेट उतार दिया है। अब हम इस खेल को समझेंगे कि असल में कैंडिडेट जिताने को लेकर क्या-क्या खेल हो सकते हैं। तो बीजेपी की तरफ से आठवां कैंडिडेट आज आ गया, जिसकी चर्चा थी और उसकी वजह भी बन रही थी। जिस तरीके से Swami Prashad Maurya ने मोर्चा खोला और Pallavi Patel ने कह दिया कि वो वोट नहीं करेंगी, तो ऐसा लगने लगा कि Samajwadi Party का जो तीसरा कैंडिडेट है वो वल्नरेबल है, वो कैंडिडेट हार सकता है और बीजेपी यहां पर अपने लिए मौका देख रही है। तो उन्होंने पार्टी के भीतर धन्ना सेठ माने जाने वाले संजय सेठ को उतार दिया है। संजय सेठ कभी Samajwadi Party के शीर्ष नेताओं के बड़े ही करीबी हुआ करते थे। संजय सेठ बहुत बड़े बिल्डर हैं और संजय सेठ बहुत बड़े धन्ना सेठ भी हैं। लखनऊ और उत्तर प्रदेश में आ, उनकी कंस्ट्रक्शन कंपनी बहुत बड़ी मानी जाती है और लखनऊ में तो उसका बहुत बड़ा नाम है, बहुत अच्छा खासा नाम है। तो हजारों करोड़ की संपत्ति के मालिक हैं। कभी Samajwadi Party के कोषाध्यक्ष हुआ करते थे और मुलायम सिंह यादव से लेकर पूरा यादव परिवार, या यूं कह लें वो पूरे यादव परिवार के बेहद करीबी थे। तो आप अंदाजा लगाइए कि कुछ साल पहले तक Samajwadi Party का जो शख्स लेखा जोखा रखता हो, Samajwadi Party के पैसे का जो हिसाब किताब जानता हो, कुछ साल पहले बीजेपी ने उन्हें तोड़ लिया था और बीजेपी ने उनसे इस्तीफा दिलवाकर उन्हें दोबारा राज्यसभा भेजा था। लेकिन हाल में जब उनकी राज्यसभा की पूरी मियाद पूरी हो गई, उनका कार्यकाल पूरा हो गया, तो बीजेपी ने उन्हें दोबारा अपना आ, अपना टिकट नहीं दिया, उन्हें सद, उन्हें सदस्यता के लिए उनका नाम आगे नहीं किया था। लेकिन यह मौका दिख गया और संजय सेठ Samajwadi Party को बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं, उसके इंस एंड आउट को बहुत बढ़िया से जानते हैं, उनके सभी बड़े छोटे नेताओं से उनके संबंध हैं। इसलिए क्योंकि लखनऊ में सियासत भी उन्होंने की है और लखनऊ में बिजनेस भी उनका है। ऐसे में Samajwadi Party के इस पुराने चेहरे की बीजेपी में अचानक पूछ इसलिए बढ़ गई क्योंकि अब Samajwadi Party को तोड़ करके ही, यानी कि उनके विधायकों को अपनी तरफ ला करके ही आठवीं सीट बीजेपी जीत सकती थी। और जहां जहां कहते हैं कि साम दाम दंड भेद जिसकी जरूरत इस आठवें उम्मीदवार को जिताने के लिए होगी, उसके लिए संजय सेठ ही सबसे मुफीद थे। तो संजय सेठ ने आज पर्चा भर दिया। आज पर्चा भरने का आखिरी दिन था, लेकिन अब समीकरण कैसे बदल रहे हैं, समीकरण कैसे फिट होंगे, हम आपको ये बताने जा रहे हैं। तो Samajwadi Party के भीतर संजय सेठ के बीजेपी की तरफ से चुनाव में आने के बाद ही एक तरीके का कह सकते हैं कि हलचल मची हुई है कि आखिर सपा को कौन कौन ऐसे विधायक हैं जो धोखा दे सकते हैं, जो डिच कर सकते हैं, या फिर Samajwadi Party एक सौ ग्यारह के अपने आंकड़े तक पहुंच ही नहीं पाएगी, क्योंकि सपा को एक सौ ग्यारह विधायक या एक सौ ग्यारह वोट प्रथम वरीयता के, फर्स्ट प्रेफरेंस के चाहिए। और अगर हम उसका गणित समझें तो Samajwadi Party के पास कुल एक सौ आठ विधायक हैं।
और एक सौ आठ विधायकों में भी कुछ जेल में है। रमाकांत यादव जेल में है, इरफान सोलंकी जेल में है। तो ये आंकड़ा घटकर दो सौ आठ से दो सौ छह तक पहुंच जाता है। कांग्रेस का समर्थन अगर उन्हें मिलता है तो फिर ये दो सौ आठ तक जाता है, लेकिन फिर भी दो सौ ग्यारह यानी कि कम से कम तीन सीटें, तीन वोट और उन्हें चाहिए होगा। दूसरी तरफ अगर सैंतीस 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 तीन अगर उनके कैंडिडेट जीतने हैं तो Samajwadi Party को पहले और अपने दूसरे जो उनके कैंडिडेट हैं उन्हें जिताने के लिए वो एक्स्ट्रा सरप्लस जो एक्स्ट्रा वोट भी उनको आवंटित करती है। ऐसे में पहले और दूसरे नंबर पर जो होंगे उनके लिए सैंतीस से ज्यादा वोट Samajwadi Party ने उनके लिए रख रखे होंगे कि कहीं उनमें ही खेल ना हो जाए। इसलिए ऐसा माना जा रहा है कि कम से कम पांच से छह ऐसे ऐसे वोट हैं जो Samajwadi Party को कम पड़ सकते हैं। और छह वोट अगर Samajwadi Party को फर्स्ट प्रेफरेंस के कम पड़े तो बीजेपी के पास उनतीस सरप्लस वोट हैं और उन्हें तीन या चार, चार या पांच अगर उनके पास आ, वोट और ऐड हो जाते हैं तो वो अपना उम्मीदवार जिता ले जाएंगे, क्योंकि बाकी उनके पास जो दूसरी वरीयता के वोट हैं वो दो सौ अट्ठासी होंगे और Samajwadi Party के पास एक सौ आठ होंगे। तो ये आंकड़ा कैसे है इसको भी समझ लीजिए। सपा के पास इस वक्त एक सौ आठ सीट है, जिसमें से दो जेल में है और अगर जेल में मौजूद दोनों विधायकों को अगर वोट करना है तो पहले अदालत की अनुमति लेनी होगी। और अगर हम इतिहास देखें तो आजम खान को भी जब वोट करना था पिछली बार विधान परिषद के चुनाव में तो वो जेल से नहीं आ पाए थे, यानी कि बहुत मुमकिन है कि शायद ये दो लोग वोट ना कर पाए। उधर बीजेपी का आंकड़ा समझ लीजिए। बीजेपी के पास इस वक्त एक सौ बावन विधायक हैं, एक सौ बावन वोट हैं। इसके अलावा बीजेपी के पास तेरह वोट आ, अपना दल एस का है, छह वोट निषाद पार्टी का है, छह वोट उनके पास ओम प्रकाश राजभर का है और माना जा रहा है कि दो वोट जो कि जनसत्ता पार्टी है उसकी भी उसका भी दो वोट उन्हें मिलेगा। तो कुल मिलाकर के और इसके अलावा आर एल डी जो एन डी ए में आ चुकी है उसके नौ वोट भी एन डी ए के साथ होंगे। तो कुल मिलाकर दो सौ अट्ठासी वोटों का बीजेपी का गणित बैठ रहा है। लेकिन Samajwadi Party को लगता है कि वो बीजेपी के भीतर डिफेक्शन कराने में सफल होगी। बीजेपी नहीं, एन डी ए के भीतर। कैसे? तो छह में तीन जो कि ओम प्रकाश राजभर की पार्टी के हैं वो मूलतः Samajwadi Party के हैं। Samajwadi Party के चेहरे हैं, Samajwadi Party के नेता हैं, जो ओम प्रकाश राजभर की पार्टी से जीतकर विधायक बने हैं। और नौ विधायकों में से चार विधायक जो कि आर एल डी के हैं, वो भी Samajwadi Party के आ, के नेता रहे हैं और सिर्फ आर एल डी के टिकट पर जीते हैं। ऐसे में सपा को लगता है कि वो भी बीजेपी के एन डी ए के भीतर अपना डिफेक्शन कराने में सफल रहेगी, यानी कि ये डिफेक्शन का खेल खूब होगा। लेकिन क्या सचमुच ये संभव है इस सरकार के रहते हुए और इस चुनाव में, जबकि हर शख्स को अपना वोट दिखा कर देना होता है, यानी कि जो भी अपना वोटिंग करने जाएगा वो अपने जो नेता होंगे उन्हें अपना वोट दिखाएगा, तब जाकर वोट करेगा। ऐसे में आर एल डी के बेशक जो चेहरे हैं, जो आर जो सपा के रहे हैं, उनके लिए डिफेक्शन करना बड़ा मुश्किल होगा। वैसे ही ओम प्रकाश राजभर के नेताओं के लिए भी डिफेक्शन करना मुश्किल होगा। और अगर एन डी ए ने अपने उस आ, कह सकते हैं कि उस ग्रुप को बचा लिया और अपना वोट करा लिया, तो संजय सेठ का जीतना लगभग तय हो जाएगा, क्योंकि एक सौ ग्यारह में से चार पांच पहले से कम है, चार पांच अगर जेल को भी जोड़ ले तो पहले से कम है, और Pallavi Patel अगर उन्होंने वोट नहीं किया तो मान लीजिए कि फिर बहुत मुश्किल लड़ाई होगी Samajwadi Party के लिए अपनी आखिरी सीट को निकालना। तो कुल मिलाकर संजय सेठ का दांव बीजेपी ने आ, सियासी तौर पर एक देखा जाए तो बड़ा चाल बीजेपी ने चली है। और अब बहुत कुछ दारोमदार जब साम दाम दंड भेद का होता है और उसमें भी लक्ष्मी के साथ, तो आप अंदाजा लगा लीजिए कि फिर जीत कहां ठहरती है। अब हम आपको बताएंगे सोनिया गांधी के उस पत्र के बारे में जो उन्होंने रायबरेली के लोगों के नाम लिखे। तो सोनिया गांधी राज्यसभा की सदस्य होने जा रही हैं, उन्होंने राजस्थान से अपना पर्चा भरा है, लेकिन उसका असर उत्तर प्रदेश में यह है कि लगातार कई बार रायबरेली से सांसद रही सोनिया गांधी ने अब उत्तर प्रदेश को अलविदा कह दिया है। लेकिन अलविदा कहने के साथ ही उन्होंने अपने चुनाव क्षेत्र रायबरेली में लोगों के नाम एक चिट्ठी लिखी है और उस चिट्ठी में लोगों को जो संबोधन है उसमें उन्होंने कह सकते हैं कि अपना दिल उड़ेला है। तो सोनिया गांधी ने अपनी भावनाओं का इजहार उस पत्र में किया है। उन्होंने एक बात बड़ी अहम लिखी है और वो बात है कि मेरे वहां से जाने के बाद मेरे परिवार का ख्याल रखना। यानी कि उन्होंने इशारा कर दिया है कि सोनिया गांधी ने बेशक वो सीट छोड़ दी है, लेकिन उनके परिवार का कोई ना कोई वहां से लड़ेगा।
तो क्या प्रियंका गांधी लड़ेंगी, राहुल गांधी लड़ेंगे? चर्चा तो प्रियंका गांधी की है। खैर, यह फैसला परिवार को लेना है, लेकिन बहुत मुमकिन है कि प्रियंका गांधी अब सोनिया गांधी की इस रायबरेली सीट से उम्मीदवार हों। खैर, हम आपको उस पत्र का मजमून थोड़ा बता दें। उस पत्र में उन्होंने रायबरेली के मेरे स्नेही परिवारजन ऐसे कह के उन्होंने संबोधित किया है। नमस्कार, मेरा परिवार दिल्ली में अधूरा है, यह रायबरेली आकर आप लोगों से मिलकर पूरा होता है। यह ने नाता बहुत पुराना है और अपने ससुराल ने मुझे सौभाग्य की तरह अपना और अपनी ससुराल से ही मुझे सौभाग्य की तरह मिला है। रायबरेली के साथ हमारे परिवार की रिश्तों की जड़ें बहुत गहरी हैं। आज़ादी बाद हुए लोकसभा चुनाव में अपने ससुर श्री फिरोज गांधी, पहली बार फिरोज गांधी का जिक्र कम से कम मैं देख रहा हूं, को यहां से जिताकर दिल्ली भेजा। उसके बाद मेरी सास श्रीमती इंदिरा गांधी को आपने अपना बना लिया। तब से अब तक यह सिलसिला जिंदगी के उतार चढ़ाव और मुश्किल भरी राह पर प्यार और जोश के साथ आगे बढ़ता गया और इस पर हमारी आस्था मजबूत होती चली गई। इसी रोशन रास्ते पर आपने मुझे चलने की जगह दी। साल सास और जीवन साथी को हमेशा से हमेशा के लिए खोकर मैं आपके पास आई और आपने अपना आंचल मेरे लिए फैला दिया। पिछले दो चुनाव में विषम परिस्थितियों में भी आप एक चट्टान की तरह मेरे साथ खड़े रहे। पिछले दो चुनाव यानी चौदह और उन्नीस के चुनाव को विषम परिस्थिति के तौर पर आ, सोनिया गांधी ने मेंशन किया है अपने इस लेटर में। आ, यह कभी मैं भूल नहीं सकती। यह कहते हुए मुझे गर्व है कि आज मैं जो कुछ भी हूं आपकी बदौलत हूं और मैंने इस भरोसे को निभाने की भरसक कोशिश की है। अब स्वास्थ्य और बढ़ती उम्र के चलते मैं अपना अगला लोकसभा चुनाव नहीं लड़ूंगी। इस निर्णय के बाद मुझे आपकी सीधी सेवा का अवसर नहीं मिलेगा, लेकिन यह तय है कि मेरा मन प्राण हमेशा आपके पास होगा। मुझे पता है आप भी हर मुश्किल में मुझे और मेरे परिवार को वैसे ही संभाल लेंगे जैसे अब तक संभालते आए हैं। मुझे और मेरे परिवार को वैसे ही संभाल लेंगे जैसे अब तक संभालते आए हैं। यानी कि कोई ना कोई परिवार का जरूर चुनाव लड़ेगा। बड़ों को प्रणाम, छोटों को स्नेह, जल्द मिलने का वादा। सोनिया गांधी। मैंने पूरा का पूरा खत, उसका मजमून आपके सामने पढ़ दिया और इसके और इस पत्र में उन्होंने दो तीन बड़ी अहम बातें कह दी। फिरोज गांधी का जिक्र कर दिया, यानी कहीं ना कहीं आ, वरुण गांधी और मेनका गांधी की तरफ भी एक इशारा है। दूसरा, चौदह और उन्नीस में विषम परिस्थिति, यानी कि दो चुनाव बेहद मुश्किल भरे रहे, इसको उन्होंने स्वीकार किया है। और आखिर में उन्होंने कह दिया कि अब उनके परिवार को संभालने की जिम्मेदारी भी है। तो कुल मिलाकर अब प्रियंका होंगे या राहुल होंगे? बड़ा साफ है कि शायद प्रियंका ही हो, और इस चिट्ठी के बाद तो बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है। तो ये था Aaj Ka UP. हम कल फिर हाजिर होंगे। हमें दीजिए इजाजत। नमस्कार।